है एग दिन पहले लखना पड़ता दूसरे दिन बनाना पड़ता दो- मैं बनेंगा दो तीन दिन किलू बापरे बहुत ज्याद़ होते हैं तो वो इसको नाम के इसका गीवर अच्छा सिंदी में गीवर बुलते हैं यह दे पिछा उब दो दिन लगते हैं अच्छा क्या-क्या दलार रहते हैं इसके इंड़ कि मैदा और शक्कर अच्छा मेदा रही तो फिर फइंड वा जाता हुआ बड़ी जली भी एक दमेने एक तरह से अच्छा क्रिस्पी और खाने मिठास है भाई भूली में यह अपने फैमिली और फ्रेंड को देते हैं अच्छा विटियों को बेचते हैं अच्छा मंदर में लगे जाते हैं पूजा के लिए अच्छा मुल्टी परपर्स हो गया है तो जैसे यह चाहिए अपने को जरी पठका में तो किधर आना पड़ेंगा आपना अपना यह वसंचा चौक है अच्छा में अपनी शॉप का नाम आपना एवन गीर अच्छा एवन गेर नाम से गनी बिया नाम से थे चानी सल से बनाते हैं अच्छा यहने स्पेशली होली होली पनरह दिन रहता है अगर आपको चाहिए जहरी पटकर में तो इदर आ जाना बड़ेया अपनी फैमिली फ्रैंड के लिए यह चीज तो भाई मेंडिटरी है क्या बात है यहां से निकाल लिए और इसमें चाशनु में दालने के बाद अच्छे घुल मिलने के बाद भाई निक चली ताँ में अब हो वह प्रकार में तो सअ क्या क्या भाई वक्राब। कि दिन में पुरा माल खतमिए है ताजा है आज यह जाताела चाहिए तक लिए तंदाहा हो घिया अरुTTष्ण इस वाक्ते कली ही तैयार कर देते हैं अपन ऐसी है यह माल ज्यादा बना के नहीं रखते हैं अच्छा विल्कुल ताजा माल गिराइक पॉल भी गिलागा है फंद्रा दिन एक मैना तो यह खराब ही नहीं होते हैं नहीं क्या वात है जब आपन फ्रेज जेते हैं अभी जैसा सिंदी यह हुआ बुलते हैं अब मैं इसको ट्राइ करता हूँ और बतातो आपको इसका टेस्ट कहसे है वोली स्पेशल सिंदी गेहर खाने वालो और बतातो इसका टेस्ट कहसे है ठीक है फुल चाश्नियों भर रहा हुए भाई जबरदस्त तेस्ट जबरदस्त है फैमली फ्रेंड के लिए बाई जबरदस्त है होली में है तो बाई बिलकुल यह चीज को बंती है जरी बटका में मिलता है यह पैड्रेस पुरा डिस्क्रिपिशन में देदूँआ आना बिलकुल टेस्ट करना मजा आ जाएंगा भाया